सबसे अच्छा कौन? बाच्चाह अकबर के नवरतनों में से एक थे बीरबल, जो अपनी चत्राई के लिए बहुत प्रसिद्ध थे. बाच्चाह की हर समस्या का समाधान बीरबल के पास ही होता था. आई ही, अकबर बीरबल से जुड़ी, ऐसी ही एक कहानी को सुने और समझने का प्रयास करें. एक तिन बाच्चाह अकबर चांदनी महल में अपने नवरतनों के साथ बैठे हुए थे. उन्होंने पूछा, फूल कौन सा अच्छा, दूद किसका अच्छा, मिठास किसकी अच्छी, पत्ता किसका अच्छा, और राजा कौन सा अच्छा? किसी ने कहा कि गुलाब का फूल सबसे बढ़िया होता है. किसी के नजर में गाय का दूद अच्छा था तो किसी के खयाल से बकरी का कुछ गन्ने की मिठास को पसंद करते थे तो कुछ को शहद सबसे मीठा लगता था किसी ने केले के पत्ते का गुरगान किया तो किसी ने मीम के पत्ते का राजा के बारे में भी लोगों की अलग-अलग राय थी शेहनशाह को ये जवाब अच्छे लगे लेकिन बीर्बल अभी तक चुप थे शेहनशाह ने उनसे राय देने के लिए कहा बीर्बल ने उतर दिया आलंपनाह, फूल का पास का उत्तम होता है उसी से हम सब को तंधापने के लिए कपड़ा मिलता है दूद मा का अच्छा होता है उसे पीकर बच्चा फलता फूलता है मिठा जबान की अच्छी होती है पत्ता पान का सबसे बढ़िया होता है उसे पेश करने पर दुश्मन को भी दूस्त बना लिया जाता है उत्तर सुनकर सभी बेरबल की योगिता का लोहा मान गए कहानी का मूलभाव एवं संदेश प्रकृती में उपस्थित कोई भी वस्तू अध्वाजीब यदि अपने रोग गोण या बल के द्वारा दूसरों का कल्यान करता है तो उससे श्रेश्ट इस दुनिया में कोई नही है